आदमी पार्टी के दिल्ली प्रदेश के अध्यक्ष और कैबिनेट मंत्री भाई गोपार राय जी, मन्द परासीन दिल्ली के स्वास्त मंत्री भाई सौरभ भारत ग्वाज जी, विर्हान सवा की उपार्ध्यक्ष, राखी बिल्लान जी, प्रदेश के उपार्ध्यक्ष, राजेश गुपता जी, जितेंडर तोमर जी, जर्नयव सिंग जी, भाई रितुराज जी और कारिक्रम का संचालन कर रहे, हमारे साथी संजीव जादी, सभी हमारे सम्मानित, विधायत गंड, पारसद गंड, और मैं सबसे ज़्यादा बढ़ाई देना चाहता हूँ, जो यहाँ अभी मंच पर आकर हिम्मत और साहस दिखाया, बिहार के जितेंडर कुमार ने, जो एक दुखी बेटी के दुखी पिता है, मैं चाहता हूँ, उनके साहस के लिए एक बार आप लोग जरूर ताली बजाईए, कि उन्होंने इतनी हिम्मत की, कि कम से कम आज इस जंतर मंतर के इतिहासिक अस्थान पर, आकर अपनी पीरा देश के पुर्धान मंतरी को पहुँचाने का अताम किया, आप सोचिए, कितने मुश्किल से, दिन रात परिश्रम करके, मजदूरी करके, किसानी करके, खेती करके, आटो चलाके, रेडी की पठ्री पर दुकान लगाकर, एक आदमी अपने बच्चे को पढ़ाता है, सपना देशता है, कि उसकी बेटी डॉक्टर बन जाएगी, उसका बेटा डॉक्टर बन जाएगा, समाज की सेवा भी करेगा, और बुढ़ापे में हमारा सहारा बनेगा, बसातियों और दोस्तों, एक दिन पेट्रोल पंप पे अपनी गारी में तेल भराने के लिए रुख गया, वहाँ पेट्रोल पंप का करमचारी मेंने पास आया, और दुखी होके कहने लगा, मेरी बेटी कहती है, वो वीडियो में मैंने डाला था, मेरी बेटी कहती है, पापा अब हम ये देश छोड़के चले जाएंगे, कितनी मेहनत करें, कितनी परिश्रम करें, कितना सब कुछ करने के बावजोद, ऐसा भरस्ताचार होता है, हमको तो उम्मीद नहीं है कि हमारा कभी दाखिला दावत्री में हो पाएगा, ये पिता की पीरा है, ये बाप की पीरा है, ये करमचारी, ये मजदूर की पीरा है, आप सोचिए, ये नीट के बरस्ताचार को, इसके घोड़ाले को, इसके पेपर लीक को आप सुनेंगे, तो आपके होसूर जाएंगे साथ्यों, आप मुझे बताएए, के इस लाख तैस हजार बच्चों ने इस नीट के एक्जाम में अपनी शामिल हुए वो, तैस लाख तैस हजार बच्चों ने नीट का एक्जाम दिया, और वो नीट का एक्जाम देने के पहले, उन्हों ने कोचिंग किया, परिश्रम किया, मेहनत कि अदिन्राथ पढ़ाई की नीट का एक्दाउम दिया पूरे देश में कुल एक लाख बच्चे प्राइवेट और सरकारी दोनों मिलाकर सिविक्थ होते हैं दाप्त्री की पढ़ाई के लिए और आपको जानके हरानी होगी सरसथ बच्चों का 720 अंक आ गया ये एक्जाम में घोटाना क्या है ज़रा समझ रहना सरसथ बच्चे एक साथ टाप कर गए यानि कि 720 नंबर एक दो तीन चार बच्चों का नहीं सरसथ बच्चों का 720 नमबर आ गया सरसथ के सरसथ बच्चे टॉप कर गए लोग हैरान हुए ये कैसे हो सकता है सरसथ बच्चों का एक साथ टॉप कैसे कर गए तिर और जाच हुई तो पता चला एक ही कोचिंग सेंटर के छे बच्चे जिनको 720 अंक मिला छे के छे टॉप कर गए फिर और पता चला और जानकारी मिली तो गुजरात की एक लड़की है उसको फिजिक्स में मिला एक नमबर मीडिया वाले भी ध्यान से सुन ले उस लड़की को मिला उस छात्रा को मिला फिजिक्स के एक्जाम में एक नमबर लेकिन नीट के एक्जाम में जो इतना कठिन पर एक्जाम होता है इतनी कठिन पर इच्छा होती है उसमें 720 अंक मिल गया 720 अंक मिल गया ये नीट का एक्जाम मोदी सरकार का भरस्ताचार है ये नीट का एक्दाम मोदी सरकार के पेपर लीग का धोटाला है ये नीट का एक्दाम सिक्षा मंत्रारे के अधीन आने वाले NTA के अधिकारियों और राज सरकारियों राज सरकारों में जहाज़ा BJP की सरकारे हैं जादा तर उन लोगों ने मिलकर इस देश के लाखों बच्चों के साथ करों लोगों के साथ उनकी जिंदगी और उनके भविष्चे के साथ खिलवार किया है इसलिए ये नीट का एक्दाम पूरी तरीके से रद्ध होना चाहिए और फिर से एक्दाम कराया जाना चाहिए ये हम लोगों की मांग है नीट का एक्दाम पूरी तरीके से रद्ध करो और इसमें घोटाला क्या है आपको मालूम है ये नीट की पड़िच्छा का रिजल्ट जो आना था ये आना था चार जून को ए चौधा जून को मीरता जारत आगया, क्योंकि ये मेडिया वाले एफ सारे ये लगे रहेंगे, हाजी मोदि जीत येट उत्यपता गई, ये इतने जीद गए प्रधान मंत्री बन गए सुबर प्रधान मंत्री बन गए ये जीद गए ये जीद गए ये जीद गए फार्ती जनता पार्ती के गुड़गान में पूरा देश लगा रहेगा और भाजपाईयों के पेपर लीग की चर्चा नहीं होगी बातपा सरकारों के पेपर लीग की चर्चा नहीं होगी NTA के पेपर लीग की चर्चा नहीं होगी सिख्षा मंतरी के पेपर लीग की चर्चा नहीं होगी सिख्षा मंतराले के मोधी सरकार के घोटाले की चर्चा नहीं होगी इसलिए NTA ने जान बूच के चार जून को रिजल्ट प्रकासित किया मैं पूछना चाहता हूँ पहली जाज तो इसी बात की होनी चाहिए कि किस घोटाले को दबाने के लिए 14 जून की जगहें 4 जून को रिजल्ट प्रकासित किया गया नमबर एक और नमबर दो मैं इस देश के नौजवानों से भी कहना चाहूंगा कब तक हानोस रहोगे आप कब तक इनकी गुलामी करते रहोगे परिक्षा पर परिक्षा पर लीख हो रही है अगली वीर के नाम पर तुम्हारे साथ धोटाला किया जा रहा है भारत माता का सीना चलनी किया जा रहा है भारत की सीमाओं की सुलच्छा के साथ खिलबान किया जा रहा है अगली वीर बनाकर चार महीने के जवान बनाकर आपके पेटा और पीठ दोरों में चुला माना जा रहा है कब तक खामोस रहो गया आप उत्तर प्रदेश के अंदर साथ लाख बच्चों का भविस्य बरबाद हो गया पुलिस भरती के नाम पर वहाँ पेपर लीख हो गया कभी बिहार में पेपर लीख होता है कभी गुजरात में पेपर लीख होता है कभी राजस्तान में पेपन लीख होता है कभी हर्याना में पेपन लीख होता है कभी महरास्ता में पेपन लीख होता है चार-पांच साल के अंदर दो करोड बच्चों का भविश से बरबाद हुआ है पेपन लीख से कितने बच्चों का? दो करोर बच्चों का दो करोर बच्चों का और अगर पांच आदमी कभी परिवार मान लीजे तो करीब करीब दस करोर लोग इससे प्रभावित हुए हैं लेकिन हमारी संवेथ नये शायद मर गई है हमें साथ गुस्ता नहीं आता, जब भी चुनायों आता है, जाती के नाम पे, धरम के नाम पे, छेत्र के नाम पे, वासा के नाम पे, हमें लडाया जाता है हमारा वोट लिया जाता है मोदी जी का गुर्गान किया जाता है लेकिन देश के नौजवानों की बात नहीं होती बेरोजगारी का सवाल नहीं उठता उनके भविष्ट का सवाल नहीं उठता तो मैं इस देश के नौजवानों से भी कहना चाहता हूं चात्रों से भी कहना चाहता हूँ कब तक आप इनकी गुलावी करोगे कब तक इनकी मान सिख्ता के पीछे जिन्दा बात लगाते रहोगे उठाओ आगे बढ़ो और अपनी आवाज को बुलंद करो देश की सलक पे हमने आपकी आवाज बुलंद की है सदन 24 तारीक से सुरू होने जा रहा है 27 तारीक से राज्यसबा सुरू होगी मैं भरोसा जिराना चाहता हूँ इस देश के उन परिवारों को जो दुखी है इस देश के उन लोजवानों को जो दुखी है जो परेशान है जो पीडित है देश की संसद में भी आपकी आवाज को आम आदमी पार्टी के सांसत पूरी बुलंदी के साथ उठाएगे पूरी मजबूती के साथ उठाएगे अपने-पने अस्तर पे आवाज उठाईए तक तक आप इन नकली सवालों में उल्जे रहेंगे देश का प्रधान मंत्री चुनाओ प्रचार में जाता है तो साथ लाख बच्चों का जो भविश्य बर्बाद हुआ पुलिस भर्ती के नाम पर उत्तर प्रदेश में उसकी चर्चा नहीं करता देश के प्रधान मंत्री जब चुनाव प्रचार में जाते है तो गुजरात के अंदर जो पेपर लीग के कारण नौजवानों का भविश्य बर्बाद हुआ उसकी चर्चा नहीं करते देश के प्रधान मंत्री हर्यारा के नौजवान के साथ जो विश्वास घात होता है उसकी चर्चा नहीं करते महरास्टा के नौजवान के साथ जो भरस्टाचार होता है उसकी चर्चा नहीं करते देश के पुढ़ान मंतरी, कभी मुगल की बात करते हैं, कभी मुसल्मान की बात करते हैं, कभी मचली की बात करते हैं, कभी मंदरसूत की बात करते हैं, कभी मुजरा की बात करते हैं, शर्माती है भारत के पुढ़ान मंत्री को नौजवानों की चिंता नहीं है तुम्हारे अंदर अगर चिंता खतम हो गई है तो अभी तक तुम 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 दो सो चालिस पर पहुचाया है इस देश की जंता फिर से तुम को दो सीटों पर पहुचाने का काम करेगी नरिंदर मोदी जी चिंता करो नोजवानों की चिंता करो किसानों की चिंता करो महिगाई की चिंता करो बेरोजगारों की चिंता करो इस देश में किसानों को MSP नहीं मिलती देश को तुमने बरबादी की कगार पे पहुचा दिया और नकली मुद्दों पर देश्ट के लोगों को उल्जा कर रखते हो हमारा ये विरोध है और इस बात के लिए आज हम लोग जंतर मंतर पर इक अच्छा हुए है इसके पहले उत्तर प्रदेश्ट के अलग अलग जिलों में भी हम लोगों ने नीद के सवाल को लेके अंदोलन किया था कल पूरे देश्ट का आवाहन किया है कल पूरे देश्ट में आम आत्मी पाती नीद के एक्जाम के सवाल को लेके विरोध कुर्दर्सन करेगी हमारी सीधे तोर पर मांग है कि जिन लोगों ने NTA के जिन अधिकारियों ने राज सरकारों के साथ मिलके जहां जहां घपना और घोटारा हुआ है सब को सिर्फ सजा ही नहीं होनी चाहिए इनको ऐसी सजा होनी चाहिए कि आने वाली जो पीहिया है वो इस बात को याद करें कि नौजवानों के भविस्ति के साथ खिलवार तरने का नतीज़ा क्या होता है इसलिए मैं जादा लंबी बात नहीं करूँगा मैं आप सब से अनुरोज करूँगा अपने माध्यम से आवाज को बुलंद कीजिए और इस सरकार को सबख सिखाने का काम कीजिए आवाज उठाइए सिख्षा मंत्री के खिलाफ नरेंद्र मोधी के खिलाफ NPA के खिलाफ राज्य सरकारों के खिलाफ जहां जहां भी रस्ताचार हुआ पेपर लीक हुआ और आपके जिंदगी के साथ खिलवार हुआ बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद अपनी बात रखने के लिए संजय भाई अब हमारे शभी मंत्रीयन और शभी नेतागन हमारे सभी इस्तिसत नेता नीत इग्याम घुटाला का प्रती चलाएंगे तो मीडिया सदिस ने बजदन की इस साइड में आ जाएं और जैसे ही उतरेंगे उतरते ही इस प्रती को नहीं यहां नहीं हो सकता यह उतरते ही यहां नहीं हो सकता जहां जैसे उतरेंगे जहां पे यहां मश्किल हैं कैसे जलाएंगे यहां जलाएंगे तो टेंट जल जाएगा आज बहुत बढ़ी है यह करूँ यह फोन किसका पढ़ा है यह फोन किसका पढ़ी है यह फेपर चलाएंगे तो पर रखो लो बैक को भी लो और लाइव डिवाइस को भी लो चल रहा है स्पीड आ लिए पर यह फेड़ी। हाए आगल के जाएगे यह फूर्ण मोचेश को भी लो अर बाई भाई अजाए इन तोटब के तो है जोतरा जोड़ें लुटाय को डाइए जेवर भाई बाई गाई झाल झाल झाल